Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे मोदी सरकार के नए ऐलान के बारे में और दोस्तों 4 अप्रैल की सुबह की जो है लेटेस्ट खबरें के साथ हम हाजिर हो गए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देर न करते हुए। उससे पहले दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको latest update हमेशा सबसे आगे मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि आपने बता देखिए यहाँ पे एक आर्टिकल छपा हुआ है, खेती से जुड़े मशीनों यानी स्पेयर पार्ट्स की जो दुकानें हैं उनको भी लॉकडाउन में छूट मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, हाईवेज पर ट्रक मरम्मत की दुकानें भी खुली रहेंगी। देश में जो है सामान, जो खाने पीने का सामान है जो एक छोर से दूसरे छोर पर जाता है, उसके वजह से जो है ड्राइवर्स ने हड़ताल कर रखी थी कि होटल्स के बंद होने पर वो कहाँ रास्ते में खाएंगे। इसलिए जो है दोस्तों हाईवे पे जो है होटल्स की दुकानें खुली रहेंगी, ट्रक की मरम्मतों की दुकानें खुली रहेंगी। यहाँ पे देख सकते हैं फसलें पक चुके, कटने को तैयार है, लेकिन लॉकडाउन से किसानों को दिक्कत हो रही है। इसके मद्देनजर अब खेती से जुड़ी मशीनों और उनके रिपेयरिंग की दुकानों को लॉकडाउन में छोड़ दिया जाएगा और खेती से जुड़ी गतिविधियों को पहले से ही छूट दी जा चुकी है। दूसरी खबर पर आ जाते हैं, हम देखते हैं यहाँ पे नवी मुंबई में। जी हाँ दोस्तों, नवी मुंबई में सी I S F के जो ग्यारह जवानों ने कोरोना वायरस से संक्रमित पाया गया है। मुंबई के पास पनवेल में सीआईएसएफ के ग्यारह जवानों को कोरोना वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। संदेह है कि ये जवान मुंबई हवाई अड्डे पर तैनाती के दौरान वायरस की चपेट में आ गए होंगे। सीआईएसएफ के संक्रमित जवान नवी मुंबई के खारघर में तैनात थे। नंबर तीन पे आ जाते हैं, कोरोना यूरोप में चालीस हज़ार, जी हाँ दोस्तों चालीस हज़ार पार मौत आंकड़ों का। जी हाँ दोस्तों, दुनिया भर में छप्पन हज़ार सात सौ बावन की लोग जान जा चुकी है कोरोना वायरस से। कोरोना वायरस के चलते यूरोप में जो है चालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि दुनिया भर में छप्पन हज़ार सात सौ बावन लोगों की। अगली खबर पे आ जाते हैं, तीस अप्रैल तक टिकट बुकिंग नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, एयर इंडिया ने जो है आगे बढ़ेगा लॉकडाउन। ये इस बात का संदेशा देता है कि अगर एयर इंडिया ने कहा है कि तीस अप्रैल तक वो टिकट नहीं बुक करेंगे तो इससे जो है कि अंदेशा मिलता है। इसमें देख सकते हैं एयर इंडिया ने तीस अप्रैल तक जो है बुकिंग करने से इनकार कर दिया। सरकारी एयरलाइंस के इस बयान से उन आशंकाओं को बल मिल रहा है कि लॉकडाउन चौदह अप्रैल के बाद भी आगे बढ़ सकता है। चौबीस घंटे में बढ़े इक्यावन मामले। जी हाँ दोस्तों, यूपी में कोरोना पॉजिटिव के मामलों की जो संख्या है वो एक सौ बहत्तर तक पहुंच गई है। यूपी के प्रमुख सचिव चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि पिछले 24 घंटों में प्रदेश में इक्यावन मामले बढ़े, इनमें अधिकांश संख्या तबलीगी जमात के सदस्यों की है। जब से तबलीगी जमात की संख्या बाहर आई है तब से दोस्तों कोरोना वायरस की जो संख्या है उसमें काफ़ी इजाफा हो रहा है धीरे धीरे। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हमारे। कोरोना मुर्दाघर में तब्दील किया जा रहा है दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य थोक बाजार। जी हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य थोक बाजार जो रजीस इंटरनेशनल अब अस्थायी मुर्दा घर में बदला जा रहा है। इसके एक हिस्से को रेफ्रिजरेटर किया जा रहा है जहां एक हज़ार ताबूत रखे जाएंगे। नकली खबर पे आ जाते हैं, जायोमी ने जो है दो नए स्मार्ट टीवी, जाने कीमत और स्पेसिफिकेशन। जायोमी जो ब्रांड है चाइना का, उन्होंने दो नया स्मार्ट टीवी लॉन्च किया। इसमें से एक पचहत्तर इंच वाला फुल स्क्रीन टीवी प्रो है, जबकि दूसरा M I T V four A का सिक्सटी इंच वाला मॉडल है।
Xiaomi के इन दोनों टेलीविज़न में कई लेटेस्ट और धांसू फीचर दिए गए हैं। अगली खबर पे आ जाते हैं। उत्तराखंड में आईआईटी एम्स ने मिलकर बनाया है कम लागत वाला कोविड 19 स्पेशल वेंटिलेटर। जी हाँ दोस्तों, आईआईटी रुड़की ने एम्स ऋषिकेश के सहयोग से कम लागत वाले एक पोर्टेबल वेंटिलेटर को विकसित किया है। अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित पोर्टेबल वेंटिलेटर को प्राण वायु नाम दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसकी अनुमानित निर्माण लागत है पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास होगी। अगली खबर पर जाते हैं, कोविड नाइन्टीन स्मार्टफोन बता रहा है आप संक्रमित हैं या नहीं। ये बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों कि एक स्मार्टफोन आपको बता सकता है कि आपको कोरोना वायरस पॉजिटिव है या निगेटिव है। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हैं कोरोना वायरस के प्रकोप के बीच चीन ने संक्रमित व्यक्ति का पता लगाने के लिए तकनीकी का इस्तेमाल किया है। यह स्मार्टफोन ही बता देता है कि व्यक्ति में संक्रमण के लक्षण हैं या नहीं है। तो दोस्तों ये रही अब तक की सबसे इंपॉर्टेंट सुबह सुबह की खबरें 4 अप्रैल की। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी काफ़ी अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।